स्वागत करता हूं दोस्तों, मैं hitesh gupta आप सबका आपके अपने चैनल marketing Fundas पे। दोस्तों तो हम इस marketing की सीरीज की टेंथ वीडियो आप लोगों के संग लेकर आ गए हैं और इसमें हम आपको बताएंगे personal selling क्या होता है। तो दोस्तों what is personal selling, इसके बारे में हम जानेंगे और उसकी अलग अलग एक्टिविटीज जानेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको हमारी marketing की सीरीज का कंटेंट पसंद आ रहा होगा। आ रहा है तो आप हमें बताइए। तो दोस्तों चलते हैं स्क्रीन पे और जानते हैं इसके बारे में।
दोस्तों अगर आप डिजिटल marketing सर्विसेज लेना चाहते हैं या डिजिटल marketing का कंप्लीट कोर्स सीखना चाहते हैं, उसके लिए आप हमारी website marketing fundas dot com पे जा सकते हो या हमारे नंबर पे कॉल कर सकते हो। Thank you.
तो दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे what is personal selling. In marketing, personal selling is a method where marketers try to convince the prospect to buy a given product or service. Personal selling is the most effective but little costly promotional method. The purpose of personal selling is to sell the products and services to the prospect. Prospect is the targeted customer. अब दोस्तों इसका मैं आपको मतलब समझाता हूं कि marketing में जो personal selling है वो एक ऐसा मेथड है जहां पर जो मार्केटर है, जो marketing कर रहा है किसी प्रोडक्ट या सर्विस की, वो कन्विंस करने की कोशिश करता है अपने पोटेंशियल या टारगेटेड कस्टमर्स को, जिसको प्रोस्पेक्ट कहते हैं। personal selling एक बहुत ही इफेक्टिव तरीका है, बट थोड़ा सा वो कॉस्टली मेथड है, बट उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे रहते हैं। और जो पर्पस होता है दोस्तों personal selling का, वो ये है कि वो अपने जो प्रोडक्ट सर्विसेज हैं अपने पोटेंशियल कस्टमर्स को बेच सके। अब दोस्तों हम बात करेंगे फीचर्स ऑफ personal selling. पहला, it is a two way communication, के यहाँ पर मार्केटर और प्रोस्पेक्ट दोनों आपस में कम्युनिकेट करते हैं। दूसरा, in this buyer and seller communicate face to face. जो कम्युनिकेशन होता है बायर का, या सेलर का, या मार्केटर का, या प्रोस्पेक्ट का, वो आमने सामने बैठकर होता है, एक दूसरे के सामने होता है। तीसरा, it is an oral communication, एक दूसरे से वो बातचीत कर पाते हैं फेस टू फेस।
चौथा, here marketer can get immediate feedback. तो यहाँ पर क्या होता है, जब मार्केटर प्रोस्पेक्ट से बात करता है, कस्टमर से बात करता है, तो उसको एक आइडिया लग जाता है उसी टाइम कि कस्टमर कितना इंटरेस्ट ले रहा है, वो कितना इंटरेस्टेड है उनके प्रोडक्ट सर्विसेज के अंदर। तो एक strong feedback face to face मिलता है जो किसी और चीज में मिलना मुश्किल है। पांचवा, it helps to develop a deep personal relationship as well as apart from selling relationship with customers. इसमें क्या होता है, जब हम पर्सनल सेलिंग करते हैं दोस्तों, तो उसमें कस्टमर के संग एक हेल्दी पर्सनल रिलेशनशिप भी बिल्ड होता है। अगर आप कस्टमर को अपनी बात और आपका नेचर से वो इम्प्रेस होता है, आपके बिहेवियर से वो इम्प्रेस होता है, तो एक पर्सनल ह्यूमन रिलेशनशिप्स भी डेवलप होते हैं, ना कि सिर्फ सेलिंग रिलेशनशिप्स, जो कि बहुत लॉन्ग टर्म तक याद रखे जाते हैं और वो इतिहास गवाह है कि बहुत बड़ी बड़ी सेल्स पर्सनल रिलेशनशिप के ऊपर भी होती है। तो दोस्तों, अब हम बात करेंगे पर्सनल सेलिंग का प्रोसेस कैसे काम करता है। What is the process of personal selling. इसमें पहला जो स्टेज है उसमें आइडेंटिफाई करा जाता है पोटेंशियल कस्टमर्स कौन है, टारगेट मार्केट कौन सी है, और उसको इवेल्युएट करा जाता है कि उनकी क्या चीज हम उनको सेल कर सकते हैं, उनकी क्या वर्थ है। सेकंड, जब पोटेंशियल कस्टमर्स पहली स्टेज में आइडेंटिफाई कर लिए जाते हैं तो फिर प्रिपेयर करा जाता है उनसे मीटिंग के लिए और उनको क्या पिच करना है, सारी चीजों को प्रिपेयर करा जाता है। थर्ड स्टेज के अंदर अप्रोच करा जाता है, कांटेक्ट करा जाता है उन कस्टमर्स को एंड उनको प्रेजेंटेशन दी जाती है अपनी प्रोडक्ट सर्विसेज की। Fourth, upcoming overcome sorry overcoming objections. तो ओवरकमिंग ऑब्जेक्शंस का मतलब हो गया दोस्तों कि अगर कोई हर्डल आता है, कोई कस्टमर कुछ पूछ रहा है या उसके कुछ क्यूरीज हैं, तो उसको वहां पर हैंडल करा जाता है, उसका क्लैरिटी करी जाती है। पांचवा, क्लोजिंग the sale. Marketer की पूरी कोशिश होती है कि अगर वो डिलीवर कर पाया, अच्छे से समझा पाया, बात कर पाया, तो वो उस सेल को क्लोज भी कर सकता है। एंड सिक्स्थ, फॉलोअप। अगर वो फर्स्ट डील के अंदर प्रोस्पेक्ट जो है, कस्टमर जो है इम्प्रेस है, तो अगर वो टाइम लेता है डील क्लोज करने में, तो फॉलो अप उसका किया जाता है मार्केटर के द्वारा, ताकि वो फ्यूचर में सेल क्लोज कर सके।
उम्मीद करता हूं दोस्तों पर्सनल सेलिंग समझ में आया होगा। Thank you.
तो दोस्तों आज हमने जाना पर्सनल सेलिंग क्या होता है, और दोस्तों इसके साथ साथ अगर आपके कोई स्पेसिफिक टॉपिक हैं तो आप हमें बताइए ताकि उसके ऊपर भी हम आपको फ्यूचर में सीरीज और कंटेंट ला के दें। और दोस्तों अगर आपको डिजिटल marketing सर्विसेज लेनी है या आपको कुछ भी सीखना है डिजिटल marketing से रिलेटेड तो आप हमें बता सकते हो। हमारी website marketing fundas dot com पर भी आप जा सकते हो और आप हमें हमारे सोशल मीडिया के चैनल्स इंस्टा, फेसबुक, लिंक्डइन कहीं पर भी कनेक्ट कर सकते हो ताकि वहाँ पर भी आपको यूजफुल कंटेंट मिले।